नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मुकुल स्टडी में। आज का हमारा टॉपिक है IUCN LIST. IUCN LIST के बारे में जानेंगे ये क्या होता है। ओके, चलिए इसे क्या कहते हैं इसे देखते हैं। The International Union for Conservation of Nature, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ। ठीक है, देखिए इसकी स्थापना 5 अक्टूबर 1948 को हुई थी, यानी कि IUCN की स्थापना 5 अक्टूबर 1948 को हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? ग्लैंड, यानी कि ये कहाँ पड़ता है ग्लैंड? Switzerland में। ग्लैंड कहाँ है? Switzerland में। देखिए इसमें संकटग्रस्त जातियों को IUCN LIST में नामबद्ध किया जाता है, यानी कि जो संकटग्रस्त जातियाँ होती हैं, प्रजातियाँ होती हैं, उनको रेड सूची में, रेड डाटा सूची में लिखा जाता है। ओके, और इसका, और इसका उद्देश्य है विश्व भर में पौधों और पशुओं की जातियों की संरक्षण स्थिति को देखता है, यानी कि यह विश्व भर में पौधों और पशुओं की जातियों की संरक्षण स्थिति को देखता है और अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ यानी कि IUCN विश्व स्तर पर विभिन्न जातियों की संरक्षण स्थिति पर निगरानी रखने वाला यह सर्वोच्च संगठन है, यानी कि यह जातियों पर हो रहे अत्याचारों को रोकने के लिए यह अपना निगरानी करता रहता है। ओके, देखिए विश्व में लाल सूचियों की एक IUCN श्रृंखला है जो विश्व के विभिन्न देशों तथा संगठनों द्वारा किसी एक राजनीतिक प्रबंधन इकाई के अंतर्गत जातियों के विलुप्त होने के जोखिम का आकलन कर तैयार की जाती है। ओके, इसमें एक रिपोर्ट प्रकाशित किया जाता है जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी, यानी कि जो रिपोर्ट प्रकाशित किया जाता है उसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। ओके, देखिए IUCN LIST निम्न प्रकार के हैं। पहला है विलुप्त, इनमें वह जातियां हैं जो जीवित नहीं हैं, यानी कि वह जातियां जो पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी हैं, गायब हो चुकी हैं इस पृथ्वी से। ओके, वह विलुप्त जातियां होती हैं, यानी कि फर्स्ट है। सेकंड है वन विलुप्त, यानी कि यह जातियां, यानी वह जातियां वनों से पूर्णतः खत्म हो चुकी हैं और इसके बचे हुए सदस्य केवल चिड़ियाघरों या अपने मूल स्थान से अलग किसी कृत्रिम निवास स्थान पर जीवित हैं, यानी कि इनमें वह जातियां जो जंगलों में नहीं हैं, जिन्हें चिड़ियाघर या कहीं ऐसी जगह रखा गया है जो मानव द्वारा निर्मित हो। ओके, देखिए तीसरा है घोर संकटग्रस्त, इनमें वह जातियां हैं जो वनों से विलुप्त होने के घोर वनों से विलुप्त होने के घोर कगार पर हैं। ओके, चौथा है संकटग्रस्त जातियां, यानी कि वह जातियां जो वनों से विलुप्त होने का खतरा है, यानी कि उन जातियों का जो वनों से विलुप्त होने का खतरा है उन पर। ओके, पांचवा है असुरक्षित, यानी कि वह जातियां जो वनों में संकटग्रस्त हो जाने की संभावना है, यानी कि यह पूरी तरह से असुरक्षित हैं, किससे? मानवों से या तो जानवरों से। ओके, देखिए छठा है संकट निकट, यानी कि वह जातियां जो भविष्य में ख़त्म हो सकती हैं, उन्हें बचाने के लिए आगे बढ़कर ये कार्य कर रहा है कौन? IUCN। ओके, देखिए सातवां है संकट मुक्त, यानी कि वह जातियां जिनको बहुत कम खतरा है, जो बड़ी तादाद में और विस्तृत क्षेत्र में पाई जाती हैं। ओके, ठीक है, देखिए गोल्डन लंगूर है। देखिए आठवां, आंकड़ों का अभाव, यानी कि वह जातियां जिनके बारे में पूरी जानकारी नहीं है, जिनके बारे में हम कम जानते हैं। ओके, इसलिए इन्हें आंकड़ों का अभाव के नाम से जानते हैं। नौवां है अनाकलित, यानी कि वह जातियां जिनके बारे में कुछ नहीं पता है, अभी भी इनकी खोज हो रही है, वह जातियां इस कैटेगरी में आती हैं। ठीक है दोस्तों, ओके, देखिए भारत में कौन-कौन सी जातियां हैं जो रेड लिस्ट में है, यानी कि रेड डाटा में है। देखिए पहला है रेड पांडा जो संकटग्रस्त है। दूसरा है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो अति संकटग्रस्त है। ठीक है, देखिए तीसरा है फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, ये बहुत कम संकट है, यानी कि बहुत कम संकट में। ओके, चौथा है क्लाउडेड लियोपार्ड, ये क्या है? संवेदनशील है। क्या है ये? संवेदनशील है। ओके, आगे देखिए यह है एशियाई हाथी, ये क्या है? संकटग्रस्त है। एशियाई हाथी क्या है? संकटग्रस्त है। देखिए आगे है हिम तेंदुआ, ये क्या है? संवेदनशील है। हिम तेंदुआ क्या है? संवेदनशील है। देखिए नेक्स्ट है ओलिव रिडले टर्टल, यानी कि ये कछुआ है, क्या ये संवेदनशील है। देखिए ये हम हर साल उड़ीसा राज्य में आता है। ठीक है, कहाँ आता है? उड़ीसा राज्य में आता है हर साल। ओके ओके दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको किसी और प्रकार का टॉपिक चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, मैं आपके लिए वीडियो अवेलेबल कर दूंगा। ओके, थैंक यू दोस्तों।